दोस्तों, उड़ीसा के बालासोर में हुए दर्दनाक हादसे को भी शर्मनाक बात यह है कि उसको हिंदू मुस्लिम एजेंडे में बदला जा रहा है। दोस्तों, आप सोचिएगा कि कितनी घिनौनी सोच इन नफरती चिंटुओं की हो गई है कि एक तरफ इतनी लाशें हैं, एक तरफ इतने परिवार हैं जिनके सदस्य, जिनकी कुछ की मौत हो गई है, कुछ गंभीर रूप से घायल हैं, पूरा देश इस घटना के सदमे में है, इस दर्दनाक दर्दनाक घटना को याद करके सदमे में देश है, लेकिन नफरती चिंटू अपने नफरती एजेंडे में दोस्तों लगे हुए हैं और वो बताने का प्रयास कर रहे हैं कि किस तरह से शुक्रवार था इसलिए जो है ये ट्रेन हादसा हुआ है, मस्जिद ट्रैक के पास में थी इसलिए ये ट्रेन हादसा हुआ है, जबकि वो मस्जिद नहीं मंदिर था। ये तस्वीरें भी आप देख लीजिए कि जिस जगह को, जिस व्हाइट कलर की बिल्डिंग को ये मंदिर बता, मस्जिद बता रहे थे, वो एक्चुअल में मंदिर था। बहरहाल कोई भी धर्म स्थल हो, लेकिन ये नफरती एजेंडा कैसे फैलाया जा रहा था इसका पर्दाफाश भी दोस्तों हो चुका है। लेकिन अब हद तो ये हो गई है दोस्तों कि जो मदद करने वाले लोग हैं, जो पीड़ितों को सहायता करने वाले लोग हैं, उनको भी हिंदू मुस्लिम में बांटा जा रहा है। अब सोचिएगा कितनी नफरती और कितनी घिनौनी सोच इन लोगों की निकलकर सामने आ रही है और हर बार ये नफरती सोच का पर्दाफाश भी दोस्तों हो जाता है। आपके सामने दो तीन स्क्रीनशॉट रखूंगा, उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आखिर इस दर्दनाक घटना को भी इन नफरती चिंटुओं ने अपने एजेंडे का शिकार बना लिया, छोड़ा नहीं है। हालांकि इन्हें मुंह की खानी पड़ी है जब सच सामने आ गया। ये कहने का प्रयास कर रहे थे कि जो भी हादसा हुआ है, पहले तो इन्होंने ये कहा कि ये कहीं साजिश लगती है, शुक्रवार था, मस्जिद पास में थी, मुसलमानों की वजह से हो सकता है, एनआईए से जांच कराई जानी चाहिए। कोई भी ये सवाल नहीं था कि इसमें किसकी चूक है, कौन जिम्मेदार है, क्या किसी अधिकारी की चूक है, आखिर ट्रेन कैसे पलट गई, कैसे दूसरी पटरी दूसरे ट्रैक पे एक ट्रैक चली, एक ट्रैक पे दूसरे ट्रैक पर ट्रेन चली गई। ये कोई सवाल नहीं है। सवाल यह है कि शुक्रवार था, मस्जिद थी और नमाज और जिहाद, ये सारी चीजें ट्वीट जो है आपके सामने मैं रख रख देता हूं, ये देख लीजिए कि किस तरह से शुक्रवार था और मस्जिद के नाम पर यह सब कुछ होने लगा। लेकिन उसके बाद दोस्तों ये बताया जाने लगा कि दरअसल जो मदद करने वाले, ब्लड देने वाले और सहायतों को निकालने वाले, सहायता करने वाले, पीड़ितों को निकालने वाले जो लोग हैं वो मुसलमान नहीं है, कोई भी मुस्लिम संगठन नहीं है, मुसलमान उसमें नहीं है और बाकी और जो है संगठन जो है इसमें हिस्सा ले रहे हैं। अब सोचिए इसी पे नफरत शुरू हो गई कि मतलब किसी भी तरीके से मुसलमान को निशाना बनाया जाए। The Jat association, ये एक ट्विटर हैंडल है, इससे एक ट्वीट आता है दोस्तों शर्मनाक। आप देखिए कि आ, मदद के नाम पर कैसे मुसलमानों को निशाना बनाया जाता है। ये लिख रहे हैं कि उड़ीसा में हुए रेल हादसे में कुछ महत्वपूर्ण बात समझने लायक है।
क्या बात समझा रहे हैं? हादसे के बाद बजरंग दल के कार्यकर्ता राहत कार्यों में हुए, कार्य में लगे हुए देखने को मिले। इसके आगे वो लिख रहे हैं कि अभाविप के कार्यकर्ता राहत कार्यों में सहभागिता करते दिखे, विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता रक्तदान करते दिखे, पर एक भी मुस्लिम लीग या कोई और उनसे संबंधित संगठन का कार्यकर्ता किसी भी प्रकार की सहायता में दिखने की खबर नहीं। बस यही है फर्क है सनातन और उनके संस्कारों में, उनके मतलब मुसलमानों के, क्योंकि मुस्लिम लीग का इन्होंने नाम लिया और ये कहा कि कोई भी उसमें जो है नजर नहीं आया। अब सच्चाई क्या है दोस्तों? हालाँकि इन नफरती चिंटुओं को जवाब देने की जरूरत नहीं है कि कौन मददगार है कौन नहीं है, और जाहिर सी बात है गारंटी के साथ मैं ये बात कह सकता हूं, और आप, आप भी अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप दिल पर हाथ रखकर बोलिए कि जो वहां पर मदद करने के लिए जाएगा, क्या वो ये सोचकर जाएगा कि वो मुसलमान है? क्या ये वो ये, ये सोचकर जाएगा वो कि वो हिंदू है, वो संस्कृत सनातन धर्म से है, वो इस्लाम धर्म से है, वो सिख धर्म से है या ईसाई धर्म से है, या जिनकी वो मदद करने वाला है वो मुसलमान होना चाहिए, वो सिख, हिंदू, ईसाई या इस धर्म का होना चाहिए? कभी नहीं सोचेगा। वो सोचेगा कि सिर्फ वो पीड़ित है और मैं इस लायक हूं कि मैं उसकी मदद कर सकता हूं और वो मैं इंसानियत के नाते मैं उसकी मदद करने जाऊंगा, इंसानियत के नाते मैं उसको ब्लड दूंगा, ये सोचेगा। और सोचिए कि ये लोग मदद के नाम पर भी दिखा रहे हैं कि कौन उसमें नहीं है। अब कौन नहीं है जिसकी ये बात कर रहे हैं, ये आप स्क्रीनशॉट आपकी आ, सामने में रख देता हूं। डॉक्टर शुएब जमई लिख रहे हैं, आ, वो स्क्रीनशॉट भी उन्होंने साझा किया है, नीचे आप देख सकते हैं जमीयत उलेमा हिंद की तरफ से आ, कुछ मौलाना हैं जो कि आगे हम पढ़ के बताएंगे कि ये कौन है, और ये जो है वहां पर पीड़ितों से मिल रहे हैं और ब्लड देने के लिए वहां पर पहुंचे हैं। क्या लिख रहे हैं? रेल हादसे में शुएब जमई लिख रहे हैं कि रेल हादसे में घायल लोगों का इलाज करवाने के साथ साथ हम फेक न्यूज फैलाने वालों का भी मानसिक इलाज करवाएंगे। जिसको भी जरूरत पड़े कृपया हमसे संपर्क करें। जमीयत के साथ साथ उड़ीसा के तमाम मुस्लिम संगठन, इंडिया, इंडिया मुस्लिम फाउंडेशन हर संभव पीड़ितों की मदद कर रहे हैं। अब तक लगभग 48 लाख रुपए की राशि मदद के लिए करवाया जा, जा चुका है। 48 लाख रुपए की मदद, आप सोचिएगा, 48 लाख रुपए की मदद करवाई जा चुकी है, ऐसा शुएब जमई कह रहे हैं। आगे लिख रहे हैं कि इंसानियत हमारे लिए पहले है, मदद करने में हम किसी का धर्म, जात, रंग नहीं देखते। फोटो जीबी अपना ज्ञान संभाल कर रखें, 2024 में काम आएगा। और नीचे उन्होंने जो है वो स्क्रीनशॉट भी लगाए हैं जमीयत उलमाए हिंद की तरफ से, और उसमें बताया गया है कि कैसे जो है मृतकों से मिलने। मौलाना मदनी ने इस अवसर पर मृतकों के परिवारों के साथ एकजुटता और संवेदना व्यक्त की और घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की प्रार्थना की। समझ गए, मौलाना मदनी है ये, और वहां पर पहुंचे हैं, पीड़ितों से मिले हैं, अस्पताल तक पहुंचे हैं और वहां पर मदद की है और मदद राशि आपको बताई थी 48 लाख रुपए।
बताइए किस तरह से नफरत फैलाई जा रही है कि वहां पर मुसलमान संगठन नहीं पहुंचे हैं, मुस्लिम संगठन नहीं पहुंचे हैं, किसी भी मुस्लिम ने सहायता नहीं की है। एक तरफ कहा जा रहा है कि मुस्लिमों की ये साजिश लगती है। कई सारे ट्वीट हैं दोस्तों, चंद ट्वीट हम आपके सामने रख रहे हैं, लेकिन इन नफरती चिंटुओं को देखिए कि इनकी सोच कितनी घिनौनी हो गई है और किस तरह से ये नफरत समाज में फैलाना चाहते हैं, इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको क्या कुछ लगता है और इन नफरती चिंटुओं के बारे में आपका क्या कुछ कहना है, कमेंट बॉक्स में आकर अपनी राय जरूर दीजिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। शुक्रिया।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.